हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल HiFi Study पर। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, आज की ब्रेकिंग न्यूज़ यहां पर आ रही है 17 मार्च 2020 की ब्रेकिंग न्यूज़। दोस्तों यहां पर दिया गया है कि जो एग्ज़ाम हैं वो स्थगित कर दिए गए हैं, चाहे कोई भी परीक्षा हो स्थगित कर दी गई है 2 अप्रैल तक, यानी 2 अप्रैल तक कोई भी एग्ज़ाम नहीं हो सकता है अब, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बताया ये गया है कि उत्तर प्रदेश में 2 अप्रैल तक सभी स्कूल व कॉलेज बंद। कोरोना के बढ़त कहर को देखते हुए उत्तर प्रदेश के सभी स्कूल, कॉलेज और मल्टीप्लेक्स 2 अप्रैल तक बंद कर दिए गए हैं, ठीक है। 2 अप्रैल तक बंद कर दिए गए हैं। मंगलवार को सीएम योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में यह निर्णय लिया गया है कि इसके अलावा सभी स्कूल कॉलेज में चल रही परीक्षाएं जो स्थगित करने के आदेश जारी हुआ, यानी जो भी परीक्षाएं स्कूल या कॉलेजों में चल रही हैं उनको भी स्थगित करने का आदेश दे दिया गया है, ठीक है। और साथ में यहाँ पर बताया गया, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश में कोरोना के पीड़ित मरीजों की संख्या 13 है, जिसमें से 12 भारतीय और 1 विदेशी है। हालांकि इसमें से 4 लोग कोरोना से पूरी तरह ठीक हो चुके हैं। वहीं देश में coronavirus के मामलों की संख्या बढ़कर 125 हो गई है। और ताजमहल समेत देश के सभी स्मारक 31 मार्च तक बंद कर दिए गए हैं और ताजमहल सहित देश भर के सभी स्मारक संग्रहालय 31 मार्च तक बंद कर दिए गए हैं। केंद्रीय पर्यटन एवं संस्कृति मंत्री प्रहलाद पटेल ने ट्वीट करते हुए यह जानकारी दी है कि कोरोना के प्रकोप को देखते हुए केंद्र सरकार ने कुछ दिन पहले ही 15 अप्रैल तक कई देशों के सैलानियों के वीज़ा रद्द करने के आदेश दिए हैं और उसके बाद से ही ताज और अन्य स्मारक निहारने वालों की संख्या में कमी आ गई है। और यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये जो ट्वीट दिया गया है ये बड़ी बैठक हुई है कैबिनेट की, उत्तर प्रदेश के कैबिनेट की बैठक हुई है। और जैसा कि यहाँ पर बताया जा रहा था कि अभी कल की डेट में यहाँ पर the number of corona virus positive cases in यहाँ पर देखिए 114 थे और आज कितने हो गए हैं यहाँ पर देखिए जो बताया गया है यहाँ पर कि इंडिया के स्कूल जितने भी हैं सब 31 मार्च तक बंद हो गए हैं। और अब यहाँ पर साफ साफ दिया गया है योगी आदित्यनाथ के द्वारा कि 2 अप्रैल तक सभी कॉलेज बंद। और यहाँ पर बताया गया कि इसके अलावा सभी स्कूल कॉलेजों में चल रही परीक्षाओं को स्थगित करने का आदेश जारी हुआ है, यानी जो भी परीक्षाएं चल रही हैं उनको भी स्थगित कर दिया जाएगा। पहले क्या बताया गया था कि जो चल रही हैं परीक्षाएँ उनको चलने दिया जाएगा, लेकिन उनको भी स्थगित करने का आदेश मिल चुका है, ठीक है। और यहाँ पर देखिए अब संख्या जो बढ़ के हो गई है, अभी तक क्या था कि आप देख सकते हैं नीचे की ओर, नीचे कितना था संख्या 114 थी, ठीक है। coronavirus की संख्या 114 थी पीड़ित, और यहाँ पर बढ़ के अब हो चुकी है 125, यानी कितनी तेज़ी के साथ बढ़ रहा है coronavirus. इस वजह से दोस्तों अब आपका जो एग्ज़ाम है वो शायद आपका अब अप्रैल में जा सकता है एग्ज़ाम, ठीक है।
90% चांस अब आपके जो हैं वो मार्च में एग्ज़ाम नहीं होंगे, ठीक है। जैसा कि बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट कर रहे हैं कि सर मेरे लिए लाइफ ज़्यादा है, लाइफ मेरे लिए मायने रखती है, एग्ज़ाम मेरे लिए मायने नहीं रखता है। तो दोस्तों ये थी बिग अपडेट जो कि आपके साथ शेयर करनी थी। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए thank you दोस्तों, जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ।